असलाम अलेकुम आज हम आपके साथ शेर करने वाले गवार की फली मेथी मटन की रेसिपी उम्मीद करते हैं आप लोग भी ये रेसिपी पसंद आएंगी आप लोग भी इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करिए और हमारे चैनल को लाइक कामेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिए चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं ये सौगरान मटन है जिसको हम धोके रख लिए दो मीडियम साइस की कटीवी प्यास तेल एक कप मेथी गवार की फली अध्रकलेशन का पेस्ट मिडची पौडर हल्दी पौडर नमक प्रेशर गूकर में आड़ करेंगे हम तेल एक तेल को अच्छी तरीके से गरम हुए बाद इसके अंदर आड़ करेंगे प्यास दो मीडियम साइस की कटीवी प्यास आड़ करेंगे प्यास को अच्छी तरीके से फ्राइ कर लेंगे इसका कलर चेंज हुए तक ये देखिए अब इसका कलर चेंज हो गया आब इसके अंदर आड़ करेंगे अद्रेकलेसन का पेस्ट एक टी स्पून अद्रेकलेसन के पेस्ट को इसके अंदर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर आड़ करेंगे लाल मीर्जी पाउडर दो टी स्पून हल्दी पाउडर एक टी स्पून नम्मक एक टी स्पून ये सब मसालों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बद हम इसके अंदर आट करेंगे मटन 100 ग्राम मटन आट करेंगे मटन को भी इस मसाले में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बद हम इसके अंदर दालेंगे गवार की फली गवाल की फली को भी अच्छी तरीके से mix कर लेंगे अब हम इसके अनदर आट करेंगे पानी करेंगे पानी, एक कप पानी को भी इसमें अच्छी से mix कर लेंगे अब हम इसको cover करके पांस मिन्यट के लिए pressure cook होने के लिए छोड देंगे पांच मिनेट अच्छे से प्रेशर को खो गया हम इसका ठकका निकाल दींगे यह देखी अच्छी तरीके से पक गया सालन इसको अच्छी तरीके से mix कर लेंगे अच्छे से mix करने के बाद हम इसके अंदर add करेंगे मेथी मेथी को भी इसके अंदर अच्छे से mix कर लेंगे अच्छे से mix करने के बाद इसको 5 मिनिट के लिए पकाईएंगे medium flame पे फिर flame off कर लेंगे ये देखिए अब हमारी गवार की फली मेथी मटन का सालन अब रेडी है आप चाय से रोटी के साथ खाई या चावल के साथ लेकिन इसका टेश तो बहुती ला जवाब है आप लोग भी इस रेसीपी को जरूर ट्राई करिए और ये रेसीपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक चैनल को शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए थाइंक्स पो वाजिंग अला आफिस